हेलो फ्रेंड्स, देखते हैं कि जो हमारा N W D A है इसमें U D C और L D C का क्या सिलेबस है और किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं और इसको हम कैसे प्रिपेयर करेंगे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसके लिए कौन सी बुक बेस्ट रहेगी आपको तैयारी करने के लिए अगर आप बेसिक शुरुआत से करना चाह रहे हैं तो। तो हमारे जो इंग्लिश के टॉपिक हैं उसको पहले हम लोग ध्यान से देख लेते हैं। तो इसमें क्या है, हमें क्या करना है, हमें डेली जो इंग्लिश के टॉपिक है उसे दो घंटे डेली हमें इंग्लिश को देने हैं। अगर हमारे थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है तो इसमें कौन कौन से टॉपिक और सबसे पहले कौन सा टॉपिक पढ़ना है उसे डिस्कस करते हैं। तो जो हमारा U D C L D C या कोई भी इसमें वैकेंसी आई है उसमें सब में आपका यही सिलेबस कॉमन है। तो इसमें क्या पढ़ना है आपको, सबसे पहले noun, pronoun, adjective, verb, preposition, conjunction, a, an और दा के यूसेस कहाँ कहाँ पे हैं ये हमें पढ़ने हैं। तो इन सब के लिए अगर आप बुक को सोच रहे हैं तो आप इसके लिए एक लूसेंट की आती है इंग्लिश, उसे आप ले लें। लूसेंट में क्या है, आपका बेसिक बेसिक से पूरा एडवांस तक दिया गया है और जितने भी क्वेश्चन और जिस टाइप के भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं ये आपको इस बुक के अंदर मिल जाएंगे। तो आप ये सारे टॉपिक इसी बुक से आप कंप्लीट कर लें। तो इस इसको हमें कैसे पढ़ना है, जैसे हम पहला एक टॉपिक उठाते हैं नाउन। तो नाउन के बारे में हमें क्या पता होना चाहिए, noun, what is noun, noun क्या है, ये कितने प्रकार की होती है और कहाँ पे कौन सा नाउन यूज़ करते हैं। और जैसे क्या है, एक सेंटेंस आपको दे देगा एग्जाम में कि एक सेंटेंस दे देगा, पूछ लेता है कि इसमें नाउन कौन सा है और ये कौन सा नाउन है, मतलब आपका कॉमन नाउन है, कलेक्टिव नाउन है, प्रॉपर नाउन है, मटेरियल नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ये सारे ही इससे रिलेटेड आ जाते हैं। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले पढ़ना है नाउन। नाउन क्या होता है, कितने प्रकार का होता है और इसके एग्जाम्पल जो आपको बुक में दिए होते हैं उसे एग्जाम्पल लगाना है। और एंड लास्ट में आपको उसकी एक्सरसाइज जो पेपर में दी होती है हमें वो लगानी होती है। पेपर में ये जब आपको इतना क्लियर हो जाए उसके बाद आप क्या है, इसके एम सी क्यू आते हैं, आप उनको हल कर सकते हैं सारे सब्जेक्ट के। तो इसमें क्या है, इसी तरीके से जैसे नाउन मैंने बताया कि नाउन क्या होता है, प्रकार करते हैं, एग्जाम्पल क्या है और उसके एक्सरसाइज, ऐसे ही आपको प्रोनाउन पढ़ना है, एडजेक्टिव पढ़ना है, वर्ब पढ़ना है, प्रपोजिशन पढ़ना है और कंजक्शन पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसी फ्लो में और ऐसे ही पढ़नी है। और उसके बाद फिर आप पढ़ो, लास्ट में आपको पढ़ना है ए एंड the. तो हमें पढ़ना है कि ए का यूज़ कहाँ होता है, ए किस वर्ड के पहले लगता है, कहाँ पे लगेगा और कहाँ पे नहीं लगेगा। जितना हमें ये पता होता है कि ए यहाँ यूज़ करना है उतना ही हमें पता होना चाहिए कि ए यहाँ यूज़ नहीं करना है। और एन कहाँ यूज़ करना है, जैसे हमें पता है कि जो एन होता है वो वॉवल, जहाँ वॉवल होते हैं वहीं पे यूज़ होता है, बाकी कहीं नहीं यूज़ होता है।
और जैसे ए और एन the indefinite है, डेफिनिट है और ये the definite है, तो हमें ये सारी चीज़ें देखनी होती हैं। तो अगर हम ऐसे पढ़ेंगे तो हमारा ईज़िली कंप्लीट हो जाएगा डेली। और डेली आप पढ़ेंगे तो इसको आप मिनिमम पंद्रह दिनों में आप ये टॉपिक क्लियर कर सकते हो। इतना ये जो सेवन चैप्टर्स हैं डेली आप इसके दो घंटे पढ़ते हो तो। आइए नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या आएगा। है आपके क्या क्या सिलेबस में दिया हुआ है। इसके बाद आपका दिया है spelling error, spot error in sentence, synonyms, antonyms, one word substitute, antonym phrases और कॉम्प्रिहेंशन। तो इसको भी आपको इसी सीक्वेंस में पढ़ना है। तो सबसे पहले आपको ये पढ़ना है स्पेलिंग एरर क्या है, स्पॉट एरर, ये इसके लिए भी आपकी जो बुक दी है इसमें बहुत ही अच्छा है। और आप जैसे आज तुम ये वीडियो देखा है तो आज से ही आप डेली पांच सिनोनिम्स याद करना चालू करो। तो डेली आप पांच सिनोनिम्स यूज़ करिए, याद करिए, तो तीस दिन बाद आपको पता चलेगा कि आपने डेढ़ सौ सिनोनिम्स याद कर लिए और एग्ज़ाम में इन डेढ़ सौ में से ही आपका आ जाएगा। ऐसे ही सेम एंटोनिम्स भी करिए कि डेली पाँच याद करिए, वन वर्ड सब्सटीट्यूट, आइडम्स, ये सारी चीज़ें। और जो लास्ट में जब आपकी पूरी इंग्लिश कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप लास्ट में कॉम्प्रिहेंशन की प्रैक्टिस करिए। और जि, जितने भी ये टॉपिक दिए हुए हैं पेपर में, इससे सारे टॉपिक में से एक एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। जैसे एक सिनोनिम्स आएगा, एक एंटोनिम्स आएगा, एक स्पेलिंग एरर आएगी, एक आपका प्रपोजिशन आएगा, एक कंजक्शन आएगा, एक आर्टिकल से आएगा, ए एन the कहाँ यूज़ होता है, एक आपका एडजेक्टिव आएगा। तो हर से एक एक क्वेश्चन जरूर आएगा। तो हम ऐसा भी नहीं कर सकते कि हम एक कोई भी टॉपिक छोड़ दें। तो हमें अगर सिलेक्शन चाहिए तो हमें सारे टॉपिक पढ़ने होंगे और इनको अच्छे से पढ़ना होगा। तो आप इस तरीके से इसे इंग्लिश की तैयारी कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हैं कि इस तरीके से आपको पढ़ना है। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं। हिंदी हो गया आपका, फिर आपका इंग्लिश हो गया, सॉरी, फिर आपका आता है हिंदी। हिंदी क्या है, तो हिंदी में देखते हैं क्या क्या टॉपिक्स हैं और कैसे पढ़ना है। हिंदी हो गया, हिंदी के जो टॉपिक्स हैं इसको भी आप डेली दो घंटे दीजिए अपने दिन में। तो इसमें आपको सबसे पहले संधि विच्छेद पढ़ना है, फिर समास पढ़ना है, लास्ट अलंकार पढ़ना है, वचन हो गया, लिंग हो गया, अनेक वाक्यों के एक वाक्य हो गया, और लास्ट में आपको गद्यांश आधारित क्वेश्चन पढ़ने हैं। ठीक है, तो ये इस तरीके से आपको सारा पढ़ना है। तो संधि विच्छेद में भी आपको देखना है कि कौन सी संधि होती है, कैसे क्या क्या है, यह सब पढ़ना है। उसके बाद समास हो गया, समास कितने प्रकार के होते हैं, कहाँ पे यूज़ होता है। तो सबसे पहले इन तीन सबका चार सीक्वेंस याद रखिए, क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, कहाँ पे इसका उपयोग होता है और उसके <clears throat> उसके एग्जाम्पल कौन से हैं और एक्सरसाइज क्या है। ये हमें हमेशा पढ़नी ही पढ़नी है इन सब चीज़ें। ये हो गया। और डेली इसमें जैसे हिंदी है तो इसमें आप डेली दस पर्यायवाची याद करिए, डेली विलोम शब्द दस याद करिए, मुहावरे, ऐसे ही आप डेली का एक टारगेट बना लो कि डेली आपको दस वर्ड्स याद करने हैं डेली, तो आपका तीस दिन में आप तीन सौ वर्ड्स याद कर लोगे।
इस तरह से आपका हिंदी भी हो जाएगा। तो ये है, कोई भी चीज़ है, जितनी भी चीज़ें हैं तो आपको उसमें एक आपका रूटीन बनाना पड़ेगा। ये आपको जैसे याद करने वाली जो छोटी छोटी चीज़ें डेली आपको दस या बीस याद करनी है, जिससे क्या हो जाएगा आप मैक्सिमम एक महीने में चीज़ें याद कर लोगे। और हिंदी की अगर बुक बात करें तो हिंदी की भी एक लूसेंट आती है बुक, वो बहुत ही अच्छी है, तो लूसेंट से भी आप कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं कि कौन सा टॉपिक है। अब इसके बाद है जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज के में भी हम कैसे पढ़ेंगे, तो जनरल नॉलेज के लिए भी लूसेंट आती है। तो मैं आपको लूसेंट रिकमेंड करता हूँ कि आप चाहे हिंदी हो गई, इंग्लिश हो गई, जनरल नॉलेज हो गई या फिर कंप्यूटर हो गया, इन सभी के लिए आप लूसेंट बुक पढ़ें, ये बेस्ट बुक होती है। तो इसको भी पढ़ने का ऐसा है, इसको आप लूसेंट लेंगे तो सबसे पहले इंडियन हिस्ट्री पढ़िए। इंडियन हिस्ट्री में आपकी तीन हिस्ट्री आती हैं, एंशिएंट हिस्ट्री क्या होती है, मेडिवल क्या होती है और मॉडर्न क्या होती है। इन तीनों हिस्ट्री को पढ़िए। और फिर ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी में आपको क्या पढ़ना है, जैसे आपके रिवर हो गए, माउंटेन हो गए, एग्रीकल्चर हो गया, आपका डांस हो गए, और ये बहुत सारी चीज़ें हैं, सभी आपको पढ़नी है। और पॉलिटी की बात कर लेते हैं तो हमारी जो पॉलिटी होती है, पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन, इसमें भी क्या है, इसको आपके इसमें आपको जो इसके भाग हो गए, अनु अनुसूची हो गई, ये सारी चीज़ें आपको याद करनी है। जैसे बाईस भाग है तो आपको बाईस भाग के बारे में सब पता होना चाहिए। और अनुसूची हो गई, जैसे तीन सौ पंचानवे अनुसूची है तो किस अनुसूची में क्या आता है और कैसा क्या है, तो आप इसको ऐसे पढ़ सकते हो। और ये आप और जो ये आपका इंडियन इंडियन इकोनॉमी है, इसको तो आप मतलब एक दो क्वेश्चन आएंगे, आप पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़िए कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट के जो क्या होता है, जो हमारे पेपर होता है, पेपर में जो मैक्सिमम क्वेश्चन होते हैं वो करंट के ही आते हैं। जैसे आपके बीस क्वेश्चन आने तो लगभग आपके पंद्रह क्वेश्चन करंट के आने, तो आपको करंट बहुत ही ज़्यादा पढ़ना है ध्यान से। जो करंट अफेयर्स है वो आपको बहुत ही ज़्यादा पढ़ना है। करंट अफेयर्स में क्या होता है, आपको इंडियन और वर्ल्ड दोनों पढ़ना है। इसके लिए आप क्या है, यूट्यूब में कोई भी एक ऐसा चैनल चूज़ कर लीजिए जो डेली आपका करंट अफेयर्स देता है, जिससे क्या है आप उसे अच्छे से क्वेश्चन जो आएंगे वो कर सकते हैं। और जो क्या और हमें क्या है, जो ऊपर की ये स्टैटिक जो इसकी आपकी स्टैटिक दिया हुआ है, इसे भी हमें पढ़ना है। क्या पता इस लास्ट टाइम तो नहीं आया था, क्या पता इस बार इसके तीन चार क्वेश्चन स्टैटिक से भी आ जाते हैं। तो अगर आपने ये टॉपिक पढ़ रखे हैं तो आप उसको ईज़िली कर लेंगे। तो thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए आपको ये कैसा लगा है। Thank you. और क्या है, अगर आपको एम सी क्यू ज्वाइन करना है तो उसके लिए नीचे दिए गए Telegram channel को आप ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पे डेली आपके पचास प्लस एम सी क्यू दिए जाते हैं, जिसे आप यूज़ करके प्रैक्टिस में आपको उसको प्रैक्टिस होती रहेगी। Thank you for watching this video.